दोस्तों, अकेले रहना और अलग थलग होना दो अलग अलग बातें हैं। इंसान ने चाहे कितनी भी तरक्की कर ली हो, लेकिन हमारे मस्तिष्क में आज भी कुछ आदतें पहले जैसी ही हैं। पहले के जमाने में ग्रुप में रहना जरूरी था, क्योंकि अकेले रहने पर जंगली जानवरों का शिकार बनने का डर रहता था। इसी कारण हमारा दिमाग आज भी अकेलेपन को खतरे की घंटी समझता है। वैज्ञानिकों ने एक बार एक प्रयोग किया जिसमें लोगों से पूछा गया कि क्या वे अपने नकारात्मक विचारों के साथ 15 मिनट अकेले रहना पसंद करेंगे या फिर बिजली का झटका। नतीजे हैरान करने वाले थे। सतासत्तर परसेंट पुरुषों और 25 परसेंट महिलाओं ने बिजली के झटके को चुना। इससे यह साफ है कि बहुत से लोग खुद के साथ 15 मिनट भी अकेले नहीं रह सकते, जबकि यही वह समय होता है जब आप अपने विचारों को समझ सकते हैं। जंगल का राजा शेर अक्सर अकेला ही रहता है। उसे अपने आप पर इतना भरोसा होता है कि उसे किसी के साथ की जरूरत नहीं होती। कई बार वह अकेले ही अपने शिकार पर निकल जाता है और इसमें उसे किसी तरह की कमजोरी महसूस नहीं होती। दरअसल ग्रुप में रहने वाले अक्सर अनुयायी होते हैं, जबकि लीडर अकेले ही नेतृत्व करता है। दुनिया के कई सफल लोग जैसे कि बिल गेट्स हर साल कुछ दिन बिना किसी टेक्नोलॉजी और लोगों के अकेले बिताते हैं। वे कहते हैं कि इससे उनकी क्रिएटिविटी बढ़ती है और उन्हें नए विचार मिलते हैं। ऐसे कई वैज्ञानिक और विचारक हैं जिन्होंने अकेले रहकर बड़े बड़े खोज किए हैं। निकोला टेस्ला और सर आइजैक न्यूटन को भी उनके सबसे बड़े विचार अकेले में ही आए थे। अकेले रहना क्रिएटिविटी को बढ़ावा देता है। जब आप अकेले होते हैं तो आपका दिमाग ज्यादा एक्टिव हो जाता है और नए विचार आते हैं। यही नहीं, अकेले रहने से आपका फोकस भी बढ़ता है। जब आप अकेले होते हैं तो आपका ध्यान भटकाने वाले तत्व कम हो जाते हैं, जिससे आप अपने काम पर बेहतर फोकस कर सकते हैं। अकेले रहने से आपको आत्म जागरूकता भी मिलती है। जब आप अकेले होते हैं तो आपके पास अपने आप को समझने का मौका होता है। आप अपने विचारों को साफ साफ सुन सकते हैं और अपने इमोशंस को बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। इससे आपको अपने इमोशंस पर कंट्रोल करने में भी मदद मिलती है, जो कि किसी भी सफल व्यक्ति के लिए जरूरी होता है। इसलिए दोस्तों, अगर आप अकेले रहना सीख लें तो इससे आपके जीवन में कई फायदे हो सकते हैं। आप क्रिएटिविटी, फोकस और आत्म जागरूकता में सुधार कर सकते हैं। तो अकेले रहना सीखें और देखें कि इससे आपके जीवन में कितनी पॉजिटिविटी आती है।